सात स्त्रियों को कभी भी नवरात्रि का व्रत नहीं रखना चाहिए। ऐसी स्त्री से माता रानी कभी प्रसन्न नहीं होती हैं और घर में हमेशा दरिद्रता का माहौल बना रहता है और इसका असर पूरे परिवार पर रहता है। इसीलिए आपको यह जान लेना चाहिए कि अगर आपने गलती से भी नवरात्रि का व्रत रख लिया तो आपका व्रत खंडित हो जाएगा और आपको घोर पाप लगेगा। जानिए कहीं आप भी इन सात स्त्रियों में से एक तो नहीं। दोस्तों, इस साल की Navratri पूरे नौ दिनों की मनाई जाएगी, न एक दिन कम और न एक दिन ज्यादा, पूरे नौ दिनों तक मनाई जाएगी। मां भगवती की विशेष पूजा अर्चना की जाएगी। नवरात्रि का महापर्व इस बार 2024 में 3 अक्टूबर गुरुवार से शुरू होकर 12 अक्टूबर शनिवार को समाप्त होगा। ऐसे में Navratri पर माता शेरावाली की कृपा पाने के लिए कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त 2 अक्टूबर रात 10 बजे से 3 अक्टूबर दोपहर 2 बजे तक रहेगा। इस समय को अभिजीत मुहूर्त कहा जाएगा। अभिजीत मुहूर्त में कलश स्थापना करना बहुत ही शुभ और मंगलकारी माना जाता है। जो भी माता का भक्त माता रानी की पूजा Navratri में शुभ मुहूर्त में पूजा की जाए तो वह पूजा बहुत ही शुभ और मंगलकारी मानी जाती है और सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है और भक्तों को पूजा का कई गुना फल मिलता है। दोस्तों, इस बार की Navratri बहुत ही शुभ और मंगलकारी मानी जा रही है। इससे घर में सुख, समृद्धि, धन और शांति मिलती है और घर से दरिद्रता और दुख का नाश होता है। घर में माता रानी का आगमन होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ महिलाएं ऐसी भी हैं जो यह व्रत न रखें तो ही अच्छा है, वरना आपको माता रानी के क्रोध का सामना करना पड़ सकता है। मान्यताओं के अनुसार आज हम जिन महिलाओं की बात करने जा रहे हैं उन्हें Navratri के व्रत से हमेशा दूर रहना चाहिए, वरना आपके साथ कुछ बुरा हो सकता है, आपके पति किसी मुसीबत में आ सकते हैं। तो आइए जानते हैं। दोस्तों, नंबर एक, शास्त्रों के अनुसार अगर आप दिखावे के तौर पर कोई भी व्रत रखते हैं तो यह घोर पाप माना जाता है। ऐसा करने से आप देवी देवताओं का मजाक तो उड़ाते ही हैं, साथ ही आप पाप के भागीदार भी बनते हैं। ऐसे लोगों से मां भगवती कभी प्रसन्न नहीं होती, बल्कि उनका विनाश कर देती हैं। मां दुर्गा तभी प्रसन्न होती हैं जब आप उन्हें सच्चे मन से बुलाते हैं और पूजा और शास्त्रों का पालन करते हैं। दोस्तों, नंबर दो, तलाकशुदा महिला। शास्त्रों के अनुसार जो महिला शादीशुदा है या जो पुरुष तलाकशुदा है, अगर पति पत्नी के बीच अनबन रहती है तो उन्हें कभी भी नवरात्रि का व्रत नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से मां दुर्गा कभी प्रसन्न नहीं होती हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शादी दो दिलों का बंधन होता है, जिसमें एक को जीवन भर के लिए बंधे रहना होता है, न कि अलग-अलग रहना होता है। मां रानी टूटे हुए जोड़े को स्वीकार नहीं करती हैं।
टूटे हुए जोड़े के लिए व्रत रखना और पूजा करना शुभ नहीं माना जाता है, बल्कि माता रानी तब प्रसन्न होती हैं जब बंधन होता है। खासकर अगर पति पत्नी एक साथ व्रत रखते हैं तो माता रानी सबसे ज्यादा प्रसन्न होती हैं और बहुत ही शुभ आशीर्वाद देती हैं। ऐसे में मां भगवती बहुत प्रसन्न होती हैं, इसीलिए दोनों को एक साथ पूजा करनी चाहिए, न कि अलग-अलग। दोस्तों नंबर तीन, चरित्रहीन महिलाओं को कभी भी नवरात्रि का व्रत नहीं रखना चाहिए और यह बात उन चरित्रहीन पुरुषों पर भी लागू होती है जो हर जगह मोह करते रहते हैं। जब व्यक्ति के शरीर की पवित्रता खो जाती है तो वह न केवल मलिन कहलाता है बल्कि पापी भी होता है। इसलिए आपकी पूजा कभी सफल नहीं हो सकती। आपको यह व्रत कभी नहीं रखना चाहिए। दोस्तों नंबर चार, अगर आपको बार-बार गाली देने की आदत है तो आपको जल्द से जल्द यह आदत छोड़ देनी चाहिए। अगर आप माता रानी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो घर में लड़ाई झगड़ा करना बंद कर दें, क्योंकि माता रानी उस घर में कभी नहीं आती हैं जहां लड़ाई होती है। और अगर आप व्रत के दौरान पूजा करना चाहते हैं तो जितना हो सके मीठे वचन बोलें। ज्यादा कड़वे वचन बोलने से मां सरस्वती का अपमान होता है और आप पाप के भागीदार बनते हैं। दोस्तों नंबर पांच, अगर आपको कोई गंभीर बीमारी है, अगर आपको ऐसी कोई समस्या है तो आपको यह व्रत नहीं रखना चाहिए। उदाहरण के लिए अगर आपको मधुमेह, हृदय रोग, दिल का दौरा, शरीर में कमजोरी, चक्कर आना, बीपी बढ़ना, शरीर में दर्द है तो आपको यह व्रत कभी नहीं रखना चाहिए, अन्यथा आपके साथ कुछ भी हो सकता है, इसलिए सावधान रहें। नंबर छह, मासिक धर्म के दौरान भूल कर भी व्रत न रखें, क्योंकि मासिक धर्म के दौरान आपके कपड़े गंदे हो जाते हैं, इसलिए आपको पूजा नहीं करनी चाहिए। नंबर सात, जो महिलाएं अपने पति का अपमान करती हैं वे व्रत ना ही करें तो बेहतर है, क्योंकि मां दुर्गा ऐसी महिलाओं की पूजा कभी स्वीकार नहीं करती हैं, बल्कि इसे घोर पाप माना जाता है। दोस्तों नवरात्रि आने वाली है, ऐसे में घर में यह छोटी सी चीज लाने से मां रानी प्रसन्न होकर आपके घर आती हैं। इस चीज को घर लाने से मां रानी जरूर प्रसन्न होती हैं। Navratri में इस चीज को घर में लाना बहुत ही शुभ और मंगलकारी माना जाता है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं। नंबर एक, Navratri में घर में सोलह श्रृंगार की चीजें लाना बहुत ही शुभ और मंगलकारी माना जाता है। ऐसे में इन्हें घर में बने मंदिर में रखने से कई जन्मों की दरिद्रता मिट जाती है और मां दुर्गा की कृपा हमेशा घर पर बनी रहती है। मां रानी की कृपा पूरे साल आप और आपके परिवार पर बनी रहती है। शास्त्रों में बताया गया है कि नवरात्रि के दिनों में घर के मंदिर में सोलह श्रृंगार की चीजें रखना बहुत ही शुभ और मंगलकारी माना जाता है।
या फिर जिस स्थान पर आप नवरात्रि व्रत रखने के लिए माता की मनोकामना की स्थापना कर रहे हैं, उस स्थान पर सोलह श्रृंगार की वस्तुएं रख दें। ऐसा करने से मां दुर्गा की कृपा घर पर हमेशा बनी रहती है। दोस्तों, नंबर दो, सोना, चांदी या तांबा। शास्त्रों के अनुसार सोने, चांदी या तांबे से बनी कोई भी धातु पूरे नौ दिनों तक घर के मंदिर में रखना बहुत ही शुभ और सौभाग्यशाली माना जाता है, खासकर नवरात्रि के नौ दिनों में। नवरात्रि के दौरान सोना, चांदी और तांबा घर लाने से इसका लाभ कई गुना बढ़ जाता है। इसलिए माता रानी के पास सोने, चांदी या तांबे के सिक्के जरूर रखने चाहिए। इससे माता रानी बहुत प्रसन्न होती हैं। दोस्त नंबर तीन, शंख और गंगा जल। धार्मिक शास्त्रों के अनुसार नवरात्रि के अवसर पर आपको अपने घर में शंख जरूर लाना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि जिस घर के मंदिर में शंख नहीं रखा जाता है, वहां देवी देवता कभी वास नहीं करते हैं। सनातन धर्म में शंख का बहुत महत्व है। नियमित रूप से शंख बजाने पर आपको कई गुना अधिक सकारात्मक ऊर्जा प्राप्त होती है और नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है। धन की देवी मां लक्ष्मी बेहद प्रसन्न होती हैं। वहीं धार्मिक शास्त्रों के अनुसार जिस घर के मंदिर में गंगा जल नहीं होता है, वह घर अपवित्र माना जाता है। मंदिर में गंगा जल जरूर रखना चाहिए। अगर आप अपने घर में गंगा जल नहीं ला पा रहे हैं तो अपने आसपास किसी पवित्र स्थान या तीर्थ स्थान से जल लाकर घर में रख लें। दोस्त नंबर चार, मोरपंख। नवरात्रि के दिनों में मां सरस्वती का प्रिय मोरपंख घर लाकर घर के मंदिर में रखने के कई फायदे होते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं कि नवरात्रि में माता रानी को किन चीजों का भोग लगाया जा सकता है। दोस्तों, भूल कर भी माता रानी को ये चीजें ना चढ़ाएं, वरना आपका पूरा जीवन बर्बाद हो जाएगा। जीवन भर रोने के अलावा आपको कुछ नहीं मिलेगा। दोस्तों, नंबर वन, नारियल। हिंदू धर्म में नारियल को सुख, समृद्धि, धन, भक्ति और सम्मान का सूचक माना जाता है। नारियल को श्रीफल भी कहा जाता है। हर शुभ काम में नारियल का विशेष महत्व होता है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि माता रानी के कई मंदिरों में नारियल से बलि भी दी जाती है और हम सभी माता रानी की पूजा में नारियल का इस्तेमाल करते हैं। खासकर कलश की स्थापना नारियल रखकर की जाती है। माता रानी की पूजा में नारियल का इस्तेमाल करते समय हम कुछ गलतियां कर देते हैं। दोस्तों, नारियल कई प्रकार के होते हैं, एक हरा, दूसरा सूखा, एक जिसके अंदर पानी होता है वह नारियल जिसके अंदर पानी होता है। माता रानी की पूजा में हमेशा पानी वाला और जटा वाला नारियल ही अर्पित करें। कलश स्थापना में पूरा नारियल होना चाहिए। नारियल फटा या टूटा हुआ नहीं होना चाहिए, क्योंकि पूरा नारियल ही संपूर्णता और पवित्रता का प्रतीक होता है।
पूरा नारियल ही सुख समृद्धि का प्रतीक होता है। पूरा नारियल श्रीफल यानी मां लक्ष्मी का फल कहलाता है। Navratri में माता रानी का कलश स्थापित करते समय कलश पर सिर्फ भूसी और पानी वाला नारियल ही स्थापित करना चाहिए। साथ ही इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि नारियल हमेशा कलश के नीचे लेटा कर रखना चाहिए। घट स्थापना यानी कलश स्थापना करते समय नारियल को कभी भी खड़ा करके नहीं रखा जाता है। नारियल को हमेशा कलश पर लेटाकर ही रखा जाता है। साथ ही नारियल को स्थापित करने से पहले उसे लाल कपड़े में लपेटकर कलश पर रख दें। शास्त्रों के अनुसार जब सही तरीके से कलश पर नारियल रखा जाता है और सही किस्म का नारियल रखा जाता है, तभी व्रत और पूजा का पूरा फल प्राप्त होता है। साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि महिलाएं माता रानी को नारियल का भोग लगा सकती हैं, लेकिन कभी भी गलती से भी नारियल को माता रानी के सामने न रखें। इसे न फोड़ें, क्योंकि नारियल बीज के रूप में होता है, यानी नारियल में बीज होता है और महिलाएं बीज के रूप में बच्चे को जन्म देती हैं, इसीलिए महिलाओं को कभी भी नारियल नहीं फोड़ना चाहिए। दोस्तों, नंबर दो, हम सभी माता रानी की पूजा में लौंग का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन लौंग का इस्तेमाल करते समय हम एक बहुत बड़ी गलती कर देते हैं। इस बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि माता रानी को हमेशा लौंग के साथ घी भी अर्पित करना चाहिए। लौंग के साथ घी अर्पित करने से माता रानी बहुत प्रसन्न होती हैं। नंबर तीन, तुलसी के पत्ते। Navratri के दौरान माता रानी को तुलसी के पत्ते नहीं चढ़ाने चाहिए। मां दुर्गा की पूजा में तुलसी के पत्तों का इस्तेमाल वर्जित माना जाता है। तुलसी के पत्तों के अलावा माता रानी को आंवला भी नहीं चढ़ाना चाहिए और माता रानी को दूर्वा भी नहीं चढ़ानी चाहिए। आप Navratri के दौरान भगवान गणेश को दूर्वा चढ़ा सकते हैं। आप भगवान विष्णु को तुलसी के पत्ते जरूर चढ़ा सकते हैं, लेकिन माता रानी को तुलसी के पत्ते गलती से भी न चढ़ाएं। माता रानी को सफेद फूल न चढ़ाएं। माता रानी को हमेशा लाल फूल ही चढ़ाने चाहिए। माता रानी को लाल फूल बहुत प्रिय हैं, खासकर गुलाब और कमल के फूल माता रानी को बहुत प्रिय हैं। दोस्तों, ये सात गलतियां घर में पैसों की कमी का कारण बनती हैं। अगर आप उन लोगों में से हैं जो जीवन में पैसा कमाने के लिए बहुत मेहनत करते हैं, हालांकि इतना सब होने के बावजूद भी आप जीवन में तरक्की हासिल नहीं कर पा रहे हैं, तो इसका कारण कुछ वास्तु संबंधी गलतियां हो सकती हैं। तो चलिए हम आपको कुछ गलतियों के बारे में बताते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर घर के वास्तु में थोड़ी सी भी कमी हो तो इसका सभी सदस्यों के जीवन पर गहरा असर पड़ता है।
कभी अचानक धन हानि होने लगती है तो कभी बने बनाए काम बिगड़ने लगते हैं या कोई बीमार रहने लगता है और कितना भी पैसा आए वो टिकता नहीं है। लगातार मेहनत करने के बाद भी अगर आपको ऐसी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, अगर आप घर में वास्तु से जुड़ी कुछ गलतियां कर रहे हैं तो इससे आपको काफी परेशानी हो सकती है। आप कर्ज में डूब सकते हैं और घर में दरिद्रता आ सकती है। इसलिए आप तुरंत नीचे दिए गए वास्तु टिप्स को अपना लें। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि लक्ष्मी माता की कृपा आप पर बनी रहे तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माता जरूर लिखें। नंबर एक, वास्तुशास्त्र के अनुसार माना जाता है कि रात में झाड़ू लगाने से घर में दरिद्रता आती है और धन की देवी लक्ष्मी हमसे नाराज हो जाती है और वहां अलक्ष्मी वास करने लगती है। इसलिए आपको ऐसा न करने की सलाह दी जाती है। हो सकता है कि आपके घर में आर्थिक नुकसान का एक बड़ा कारण आपकी शाम के समय झाड़ू लगाने की आदत हो। आपको इसे तुरंत बदलने की जरूरत है। नंबर दो, अगर आपके घर के मुख्य द्वार पर अंधेरा रहता है तो यह बहुत ही अशुभ होता है। आपको बता दें कि अगर घर के मुख्य द्वार पर अंधेरा रहता है तो बनते हुए काम बिगड़ जाते हैं और इसकी वजह से काफी मेहनत करने के बाद भी आप कई कार्यों में सफल नहीं हो पाते हैं। इसलिए घर के मुख्य द्वार पर अंधेरा न होने दें। नंबर तीन, कई लोगों की आदत होती है कि वे नल खुला छोड़ देते हैं और पानी बहता रहता है। आपको बता दें कि वास्तुशास्त्र के अनुसार ऐसा करना अशुभ होता है। इससे आपको स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है और आप मानसिक रूप से भी कमजोर हो सकते हैं। नंबर चार, ऐसा कहा जाता है कि जिस घर में अंधेरा होता है भगवान भी उसी घर में निवास करते हैं जहां साफ सफाई होती है। इसीलिए आपको अपने घर को पूरी तरह से साफ रखना चाहिए। अगर आपका घर पूरी तरह से बिखरा हुआ है और सामान इधर-उधर पड़ा हुआ है तो आपके घर में देवी लक्ष्मी का वास नहीं होगा। इसीलिए आपको अपने घर को हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए ताकि देवी लक्ष्मी आपके घर में वास करें और धन की हानि न हो। नंबर पांच, आपको अपने घर में रोजाना पूजा पाठ करना चाहिए। हिंदू धर्म के अनुसार घर में पूजा पाठ करना बहुत जरूरी होता है क्योंकि इससे घर से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। जिस घर में पूजा पाठ नहीं होता उस घर में पैसों की कमी रहती है। इसके साथ ही परिवार के बाकी सदस्यों को भी कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसलिए आपको हमेशा सुबह उठकर अपने घर के मंदिर में पूजा पाठ करना चाहिए।
नंबर छह, सबसे जरूरी बात यह है कि आपको अपने घर के बाथरूम और टॉयलेट के दरवाजे हमेशा बंद रखने चाहिए। ऐसा माना जाता है कि अगर आप अपने घर के बाथरूम और टॉयलेट के दरवाजे खुले रखते हैं तो इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा फैलती है। इससे घर में पैसों की कमी होती है। नंबर सात, तलवार, चाकू, भाले मुख्य दरवाजे पर नहीं रखने चाहिए। इससे परिवार के सदस्यों में कलह और तनाव बढ़ता है। नंबर आठ, अगर आपके परिवार में कुछ लोगों का स्वास्थ्य ठीक नहीं है तो आपके घर में मरे हुए पौधे हो सकते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर आप घर में मरे हुए पौधे रखते हैं तो आपको और आपके परिवार को स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए अगर आप घर में पौधे रखते हैं तो उन्हें रोजाना पानी देते रहें ताकि वे हमेशा ताजे रहें। नंबर नौ, वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में चमगादड़ का वास होता है। इसे अशुभ माना जाता है और यह आपके घर में हमेशा वास्तु दोष पैदा करता है। इसलिए आपको ऐसे उपाय करने चाहिए ताकि चमगादड़ जैसे पक्षी घर में न आए। नंबर दस, अगर आपको रात का खाना खाने के बाद सुबह बर्तन धोने के लिए छोड़ देने की आदत है तो यह बहुत ही बुरी आदत है। वास्तुशास्त्र के अनुसार ऐसा करने से देवी लक्ष्मी और देवी अन्नपूर्णा आपसे नाराज हो सकती हैं, जिसका असर आपकी आर्थिक स्थिति पर भी पड़ सकता है। नंबर ग्यारह, अक्सर देखा जाता है कि कुछ लोग जल्दबाजी में झाड़ू को ऐसे ही फेंक देते हैं। यह बहुत ही गलत तरीका है। झाड़ू को देवी लक्ष्मी का रूप माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि जो लोग झाड़ू को इस तरह फेंक कर रख देते हैं उनसे देवी लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं और देवी लक्ष्मी उनके घर में नहीं ठहरती हैं। झाड़ू का सम्मान करना चाहिए और उसका इस्तेमाल करने के बाद उसे धीरे से रखना चाहिए। झाड़ू को घर में इस तरह छुपा कर रखना चाहिए कि बाहर से आने वाले लोगों की नजर झाड़ू पर न पड़े। नंबर बारह, कुछ लोगों की आदत होती है कि नहाने के बाद वो बाथरूम गीला छोड़ देते हैं और साबुन का पानी लगा रहता है और बाथरूम गंदा रहता है। जब भी आप नहाकर बाथरूम से बाहर आएं तो बाहर आने से पहले बाथरूम को साफ कर लें। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो माना जाता है कि इससे भगवान वरुण नाराज हो जाते हैं और उनके गुस्से से धन की हानि होती है। नंबर तेरह, हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को बहुत पवित्र माना जाता है। इसके पत्तों के बिना भगवान विष्णु की पूजा अधूरी मानी जाती है। जो लोग चाहते हैं कि घर हमेशा धन से भरा रहे और पैसों की कभी कमी ना हो, उन्हें शाम के समय तुलसी के पौधे को कभी नहीं छूना चाहिए। नंबर चौदह, सनातन परंपरा में किसी भी काम के लिए शुभ अशुभ समय और खास दिन का ध्यान रखा जाता है। शास्त्रों में शाम के समय बाल और नाखून काटना वर्जित माना गया है। ऐसा माना जाता है कि अगर कोई व्यक्ति इस नियम की अनदेखी करता है तो देवी लक्ष्मी नाराज होकर उसके घर से चली जाती हैं और वह हमेशा टूटा फूटा रहता है।
नंबर पंद्रह, ज्योतिष के अनुसार रसोई में रखी चीजें भी आपकी किस्मत से जुड़ी होती है। ज्योतिष के अनुसार रसोई में रखी हल्दी बृहस्पति से जुड़ी होती है और दूध चंद्रमा से जुड़ा होता है। इसी तरह नमक, चीनी आदि किसी को उधार देने से बचना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इन सभी चीजों को उधार देने से मां लक्ष्मी की कृपा से प्राप्त सौभाग्य रूठ कर चला जाता है और व्यक्ति के पास रखा धन धीरे धीरे खत्म होने लगता है। नंबर सोलह, अगर आप घर में अपने कपड़े, चप्पल, जूते आदि को सही तरीके से रखे बिना इधर उधर फेंक देते हैं तो यह बहुत गलत है, क्योंकि ऐसा करने से मां लक्ष्मी बहुत नाराज होती हैं, जिसके कारण आपके घर में पैसों की कमी हो सकती है। नंबर सत्रह, वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में कोई भी टूटा हुआ दर्पण, कांच या कोई अन्य टूटी हुई वस्तु नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि इससे घर से सकारात्मक ऊर्जा खत्म होती है और नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। नंबर अठारह, हर चीज की तरह वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में कूड़ेदान रखने की दिशा भी तय होती है। आपको बता दें कि घर में कूड़ेदान को कहीं भी नहीं रखना चाहिए। अगर आप इसे घर के बाहर या प्रवेश द्वार पर रखते हैं तो मां लक्ष्मी आपसे रूठ जाती हैं और आर्थिक स्थिति खराब हो सकती है। नंबर उन्नीस, आपको बता दें कि अगर आप बिस्तर पर बैठकर खाना खाते हैं तो आप बहुत ही गलत काम करते हैं, क्योंकि वास्तुशास्त्र के अनुसार इससे मां लक्ष्मी और मां अन्नपूर्णा नाराज हो जाती हैं और आपके घर की आर्थिक तरक्की रुक जाती है। नंबर बीस, अगर आपको रात का खाना खाने के बाद सुबह बर्तन धुलने के लिए छोड़ देने की आदत है तो यह बहुत ही गलत आदत है। वास्तुशास्त्र के अनुसार ऐसा करने से मां लक्ष्मी और मां अन्नपूर्णा आपसे नाराज हो सकती हैं, जिसका असर आपकी आर्थिक स्थिति पर भी पड़ सकता है। ये सारी जानकारी जनहित को ध्यान में रखकर दी जा रही है। ज्योतिष और धर्म के उपाय और सलाह को अपनी आस्था और विश्वास पर आजमाएं। वीडियो का उद्देश्य केवल आपको बेहतर सलाह देना है। हम इस संबंध में किसी प्रकार का कोई दावा नहीं करते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।